होंडा ने भारतिय बजार में अपनी होंडा हाइनस CB350 के साथ रेट्रो क्रूजर सेग्मेंट में एंट्री कर ली है वैसे तो रेट्रो क्रूजर बाजार में रोयल एंफिल्ड क्लासिक 350 का दबदबा है एंड जावा 42 भी इस सेग्मेंट में अपना दबदबा बना रही है साथ ही बैनेली इंपिरियल 400 भी रेट्रो क्रूजर सेग्मेंट में उपलब्ध है लेकिन आगशक कीमतों के साथ हॉन्डा हाइनस CB350 को दो वैरिंस में लॉंच कर दिया गया है इसमें हॉन्डा हैनस CB350 Deluxe और हॉन्डा हैनस CB350 Deluxe Pro शामिल है दिखने में हॉन्डा हैनस CB350 आपको 1980 में आई हॉन्डा CB350 की याद दिलाती है यह सेग्मेंट में एक लोती ऐसी बैक है जिसमें ओल LED लाइट्स देखने को मिलती है Honda Hines CB 350 के दोनों ही variants same cycle parts पर based है यानि इन में chassis और suspension समान ही मिलते हैं साथ ही दोनों variants में 350cc का 4-stroke air-cooled engine दिया गया है बाइक में fuel injection technology भी मिलती है और दोनों ही variants के engine 5500 rpm पर 21 bhp की power और 3000 rpm पर 30 newton meter का talk जन्मेट करते हैं दोनों ही variants 5-speed gearbox के साथ slip और assist clutch के साथ आते हैं साथ ही दोनों variants में आपको same set of alloy wheels और tires देखने को मिलते हैं Hines CB 350 की लंबाई 2163 mm, चोड़ाई 800 mm और उचाई 1107 mm है wheelbase इसका 1441 mm है, बाइक का वजन 181 kg है जिसके चलते ये Royal Infilt Classic 350 से 14 kg भी हलकी है इस motorcycle में आपको 166 mm का अच्छा ground clearance देखने को मिलता है bike के friend में आपको 310 mm के disc और rear में 240 mm के disc brakes देखने को मिलते हैं Honda Highness CB 350 में आपको एक बड़ा सा analog digital meter मिलता है जिसमें side stand down indicator भी देखने को मिलता है company ने इसमें engine cut off feature भी शामिल किया है तो donor bikes में आपको क्या अंतर देखने को मिलता है Deluxe version से शुरुवात करते हैं तो इसमें एक single tone paint scheme ही देखने को मिलती है इसमें metallic finish में आपको red, black और green shades देखने को मिलते हैं वहीं Deluxe Pro में आपको two tone paint scheme देखने को मिलती है साथ ही Deluxe Pro में आपको high tech bluetooth communication system भी मिलता है इस system को उल्टे हाथ के panel पर मिलने वाले switch gear से operate कर सकते हैं यह system voice command function के साथ आता है दूसरी और आपको donor bikes के horn में अंतर देखने को मिलेगा Deluxe में आपको single unit horn मिलता है जबकि Deluxe Pro में आपको dual horn setup देखने को मिलता है Honda Highness के दोनों ही variants में आपको extensive warranty package मिलता है Honda आपको 3 plus 3 years का warranty package दे रही है पहले 3 साल आपको standard warranty मिलती है और 3 साल की अतिरिक्त warranty भी आपको दी जा रही है जिसके लिए आपको extra charge देना पड़ता है Honda Highness CB350 Deluxe की कीमत 1.85 lakh रुपीज है जबकि Honda Highness CB350 Deluxe Pro के लिए आपको 5000 रुपे जादा खर्च करने होंगे Highness CB350 को कमपनी Honda के Big Wing Showrooms के जरिये बेचेगी जहां से कमपनी अपने premium motorcycles की बिक्री करती है आने वाले महीनों में देश भर में Honda के Big Wing शोरूम की संख्या 50 तक हो जाए